Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. कई बार हम अपनी डेली लाइफ में कुछ ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं जैसे, इस बार मैं पक्का आऊँगा, इस बार तुम मुझसे पागल नहीं बना सकते, इस बार वो किसी की नहीं सुनेगा, इस बार पुलिस ने चोर को पकड़ लिया। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए हम दिस टाइम का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है इस बार। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले दिस टाइम आता है और इसके बाद हमारा मेन सेंटेंस आता है, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है। आप अगर चाहें तो अपने सेंटेंस की स्टार्टिंग ही अपने सेंटेंस के मेन पार्ट से कर सकते हैं और दिस टाइम को लास्ट में यूज़ कर सकते हैं, ये भी सही है, आपकी चॉइस है, आप दोनों में से कैसे भी अपने सेंटेंस को बना सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा कि अगर दिस टाइम को स्टार्ट करके सेंटेंस बना रहे हैं तो दिस टाइम को लिखने के बाद सबसे पहले कॉमा आएगा और इसके बाद ही हमारा मेन सेंटेंस आएगा। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। इस बार मैं पक्का आऊँगा, this time I will come for sure, या फिर I will come for sure this time. इस बार तुम उसे पागल नहीं बना सकते, this time you can't fool her, या फिर you can't fool her this time. इस बार वो किसी की नहीं सुनेगा, this time he won't listen to anyone, या फिर he won't listen to anyone this time. इस बार बहाने मत बनाना, this time don't make excuses, या फिर don't make excuses this time. इस बार पुलिस ने चोर को पकड़ लिया, this time the police caught the thief, या फिर the police caught the thief this time. इस बार तुम्हें उसे फ़ोन करना चाहिए, this time you should call him, या फिर you should call him this time. क्या इस बार वो आएगा, this time will he come, या फिर will he come this time. क्या इस बार उसने सच बता दिया, this time did he tell the truth, या फिर did he tell the truth this time. अब एक सेंटेंस आपके लिए, इस बार हम ज़रूर जीतेंगे। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।